तो first of all hello friend, welcome आपका आज की वीडियो में और आज हम जो है सीखने वाने है deposit और withdraw के बारे में कि क्योटेक्स में किस तरीके से withdraw करोगे और deposit करोगे Binance की help से तो अभी आप देख सकते हूं यहाँ पर मेरा यह क्योटेक्स का अकाउंट है यहाँ पर मेरे लाइव अकाउंट में बैलिन साब देख सकते हूं 73 डॉलर है तो मैं अगर इसको withdraw करना जाहूं तो मैं कैसे withdraw करूंगा पहले withdraw का process देखाता हूं फिर मैं deposit करके भी दिखाऊंगा लाइव क्लिक करना है जैसलेक्पने email id कर लिए जैसे आपको सिंपल करना है यहाँ पर आपके पास फेकर यहां पर आपके पास एमेल में कोड आएगा आप एक बार आपको इमेल में जाकरके रिएं जैसा अब पर रिपर पर इमेल मिल जाएगा और वहां से आपको OTP आपको सिंपल से डालने हैं और इसके आदे ही मिनते की बाद करके भी दिखाऊँगा कि पिर मिन कंफर्म होता है कि नहीं होता है तो यहां पर जो है आपका OTP आ चुका है तो इसको मैं पर पिल कर लूँगा कॉपी करूँगा यह से कंफर्म करूगा जैसे मैंने सकंफर्म किया यहां पर request के सक्सिस्फफल हो है और यहां पर मेरा पर जो अकांट है और यहांपर आप देख सकते हो मेरा जो विट्र है वो बेटिंग मी घृस 일이 हे है Thursday करूगा आप आप लोगों को मैं जो है वहां पर confirm कर दूँगा आपको email भी शो कर दूँगा कि email जब आता है withdraw के बाद तो वह भी शो कर दूँगा हम Binance में चलते हैं अपने और वहां से USDT की deposit करते हैं तो चलिए अगर आपको क्योटेक्स में Binance की तुरू deposit करना है तो सबसे पहले आपको जो है Binance में USDT खरीद रहा होगा मतलब की Binance में पहले deposit करना होगा तो पहले बाइनस में deposit कैसे करते हैं इस process को हम यहां पर समझ लेता है यहां आपका Binance account है simple सा पको open करना है नीचे wallet पर अपको लीक करना है जैसे आप वालेट पर क्ली करोगी यहां पर funding का एक option आ जाता है क्योंकि मेरे finance account में already balance है तो मैं बहुत ज्यादा amount का यहाँ पर USDT नहीं खरीदूँगा मैं सिर्फ बहुत कम 2000 रुपए का खरीद दूँगा तो जैसे मुझे अपने range का मिलता है मैं यहाँ पर खरीद दूँगा तो 1000 से 2000 रुपए का मुझे 1000 रुपए 200 रुपए तक का तो मैं इसको एट करता हूँ और यहाँ पर बायविद जिरूफी में आपको क्लिक करना है जैस्से आप क्लिक करोगा यहाँ पर आपके पास option आजागा यहाँ पर देखिये नीचे पूरा information मिलेगा Mac payment पे आपको क्लिक करना है जैसे आप Mac payment पे क्लिक करोगे आपके पास यहां पे एक UPI ID आ जाएगा जिसको आपको पैमेंट करना है इसको हमने कॉपी कर लिया अब यहां पे UPI ID को कॉपी कर रहे हो तो एक चीज़ ध्यान में रखना आपको यह नेम भी देखना है यह नेम इग्जाक्ट मैच करना चाहिए है ना जब आप फोन पे में या UPI में जब आप इसको पैमेंट करोगे तो यही नाम जो है वो शो करन उसमें नाम सेम होना चाहिए दूसरा दूसरा अकाउंट नहीं होना चाहिए अधर्विस वहां पे प्रोब्लम क्रिएट हो चकता है तो अब हम आच होगे अपने फोन पे में और यहां पर सिंपल सा उनको हजार रुपए का हम पेमेंट करेंगे और हमारे अकांट में बैले जो भी आपका पैमेंट करनें आपको सिंपल सा और स्क्रीनशट लेके रखना है तो पहले हम पैमेंट कर लेदे हैं हजार रुपए का फोटापर तो जश्टिवेट हम इनको जो है थाउसर रुपी का पैमेंट कर देते हैं तो यह जुझा हमने तकी अनुक्त हाँपकर लि सक्सेसफुली प्रोसेस कर दिया है पर में जैसे सक्सेसुल होगा आपको यहां पर एक इन्फORMESH Small यहाँ पर दिखिए एक विव डिटेल स्पी क्लिक करें यहां पर यह जो होगा इसका स्क्रेंशॉट ले ले सामने वाला जो person है वो आपको payment जो है वो confirm करेगा यहाँ पर हमने payment confirm कर दिया है ओके तो यहाँ पर confirm हो चुका है और मैं यहाँ पर एक message डालता हूँ मैंने आपको छोड़ करके यहां से क्रॉस करके पीछा आजाना है जैसे आप पीछा होगे फंडिंग वालेट में आपके पास balance होगा यहां पर इसको फिर से पीछे लेकि आए और इसी तरीके से आपको पीछे जाना है फंडिंग वालेट में ठीक है तो यह आपका confirm हो चुका है ओटीपी भी आ चुका है आपका कि यहाँ आपका जो ट्रांजिक्शन था वो अपने खरीद लिया है बट इक चीज में आप लोगों को बता रहा हूं जब आप यूस डिटी खरीदते हो तो थोड़ा सा कॉस्टली परता है क्योंकि आपके जो बाइनस है यहां पर आपको 89 रूपिस परता है जैसकि अभी आपने देख और जो आपका क्योटेक्स है वह यहां पर deposit किया था funding wallet पर आ जाता हूं और अब आप यहां देख लिए 11 डॉलर जो मैंने खरीदा था हूं यहां पर aid हो चुका है ट्रांसफर पर क्लिक करें जैसे आप ट्रांसफर पर क्लिक करोगे यहां पर आपको यूस डिटी सेलेक्ट करना है यूस डिटी आपने सेले क्योकिटि करना हैं इसको हम समझने वाले हैं तो चलिए उसको भी हम आपके समझते हैं तो चलिए अब हमा पर यहां पर बाहिन के क्लिक करना है जैसे आपको यहां पर amount type करना है मैंने यहाँ पर amount type कर दिया यहाँ पर 25 डॉलर अब 25 डॉलर मैं एट करने के बाद यहाँ पर नीचे simple सा deposit पर click किया जैसे मैंने deposit पर click किया यहाँ पर मेरे पस qr code आएगा इसको मैं simple स्कैन करूंगा तो just wait यहाँ पर qr code आने दीजिए थोड़ सा time लेगा और qr code मुझे यहाँ पर visible हो जाएगा जैसे यहाँ पर qr code visible होगा अब यहाँ पर जो है मैं simple सा यहाँ पर simple सा उपर screen पर click करोगे आपके पास qr code का option आएगा यहाँ से स्कैन करोगे 25 डॉलर का यहाँ पर amount करने के लिए आजाएगा 25 डॉलर यहाँ से confirm करना है और simple सा password आपको डाल देना है तो यहाँ आपने डाल दिया पासवर्ट कर दिया आपने अब आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे laptop के screen पर यहाँ से confirm हो चुका है और यहाँ पर deposit जो है कंफर्म हो चुका है यहाँ पर देख लीजिए deposit यहां पर 28 डॉलर हो चुका है थी डॉलर पहले था और 25 डॉलर मेंने deposit किया था तो वो successful हो चुका है यहाँ पर बस यहाँ पर आपका successful हो चुका, अब हम क्या करेंगे, wait करते हैं, जो आपका withdraw का process है, उसको जैसे आएगा, उस video को भी यहीं पर attach कर दूँगा, जिससे का आपको एक complete video में deposit और withdraw का पूरा पूरा process मिल जाए, तो मैं wait करूँगा, जैसे ही withdraw complete होगा, उसको भी मैं यहाँ पर attach करूँगा तो देखें, friends, जो मैंने QTX में withdraw किया था, वो almost 30 minute में confirm हो चुका है, यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको email दिखा देता हूँ, यह दिख लिजे, मेरे पास email आ चुका है, अभी कुछ समय पहले ही, मुझे email यहाँ पर मिला हुआ है, तो एक बार मैं आपको email confirm करवा देता हू तो देखें, यहाँ पर 414 में मुझे मिला था, यहाँ पर मैं video edit ही कर रहा था, इसलिए मैं नहीं देख पाया था, तो यहाँ देख लिजे 70$ मुझे confirm हो चुका है withdraw करना, अब यहाँ पर receive हो चुका है, मैं यहाँ पर अपने Binance पर चला जाता हूँ, और यहाँ पर आपको account balance शो कर देता हूँ कि yes withdraw हुआ है कि नहीं हुआ है, तो यहाँ पर wallet में आ जाते हैं, और wallet में आके funding पर हम आ जाते हैं, तो जैसे आप funding पर आओगे, आप यहाँ पर देखोगे, आपके पास 70$ आपके पास आ चुका है, आप यहाँ से देख सकते हो, तो जो 70$ है, यह आपका तरीके से, तो hopefully आपको सारी चीजसे समझ में आया होगा और यह वीडियो, so चलिए, thank you so much, मिलेंगे next वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्यार रखिये, शुक्रिया